नमस्ते प्यारे बच्चों, हम आशा करते हैं आप सभी स्वस्थ एवं सुरक्षित होंगे और अपनी पढ़ाई पर भी ध्यान दे रहे हैं। आज मैं आपको करा रही हूँ आपकी worksheet number 137B, ये आपकी Class 5 की EVS की वर्कशीट है जो कि आपकी Unit 5 Seeds and Seeds से ली गई है। ठीक है, तो वर्कशीट शुरू करने से पहले आप अपनी क्लास लिखेंगे, आपका section A B C D, date डालेंगे that is twentieth December two thousand twenty one, आपका नाम लिखेंगे और आपके टीचर का नाम लिखेंगे और उसके बाद हम ये वर्कशीट शुरू करेंगे। तो आइए शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, आप सभी फल खा फल फल तो खाते ही होंगे। फल खाते खाते समय आपने देखा होगा कि कुछ फलों के अंदर बीज होते हैं। जब फल खाने के फल खाने के बाद हम बीज को फेंक देते हैं, है ना। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये बीज हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि इन्हीं बीजों से नए पौधे बनते हैं। बीज दो प्रकार के होते हैं, एक बीजपत्री यानी Monocot और द्विबीजपत्री यानी Dicot. एक बीजपत्री में एक भाग होता है जबकि द्विबीजपत्री में दो भाग होते हैं। ठीक है, जनरली आप लोगों ने देखा ही होगा कि जब हम फल खाते हैं तो हम उसके बीजों को क्या करते हैं, फेंक देते हैं, राइट। जब हम उसे फेंक देते हैं तो वो कहीं पर जाके या तो किसी जगह पर जाता है तो वो उग जाता है, और अगर नहीं जाता है तो वो ख़राब हो जाता है। आप लोगों ने देखा होगा कि जो फसल उगाई जाती है, किसान जो होते हैं वो बीजों को खरीदते हैं। आपके आसपास अगर कोई ऐसा इंसान है जिसके घर पर, गांव में या कहीं पर भी खेती है, तो आप उससे बात करके देख सकते हैं कि बीजों का क्या मतलब होता है और बीज से नए पौधे कैसे बनाए जाते हैं। ठीक है, तो अब मैं आपको समझा देती हूँ एक पत्री बीज यानी Monocot और द्विपत्री बीज यानी कि Dicot का क्या मीनिंग होता है। ठीक है, अब देखिए, एक पत्री बीज का मतलब होता है ऐसा बीज, ऐसा बीज जिसे बीच में से अगर काट दिया जाए तो उसके टुकड़े ना किए जा सके। ठीक है, वो होता है हमारा एक बीजपत्री यानी कि Monocot. मोनो का मतलब ही होता है एक। तो अगर मेरे पास सपोज मान लीजिए किसका बीज है, कोई एक बीज है हमारे पास जिसे मैं बीच में से तोड़ती हूँ तो वो बराबर नहीं टूटेगा। ठीक है, बराबर टूटने का मतलब है कि उस बीज के दोनों हिस्से एक जैसे दिखने चाहिए, ऐसा नहीं हो सकता। जैसे हम अगर मक्के का दाना, मक्के का बीज लेते हैं, मक्का लेते हैं, ठीक है, जिसे हम फुल्ले बनाते हैं, जिससे कौन जिसे कहते हैं, अगर मैं उसको बीच में से तोड़ने की कोशिश करती हूँ तो उसके दो भाग आसानी से नहीं किए जा सकते हैं। हुँ? ये होता है हमारा एक बीजपत्री यानी कि Monocot. Dicot का मतलब होता है, डाई का मतलब होता है दो, ठीक है, डाई का मीनिंग ही दो होता है। तो ऐसा बीज जिसके दो बराबर हिस्से किए जा सके, इस तरफ भी वही पोर्शन आएगा, इस तरफ भी वही पोर्शन आएगा, ये हमारा होता है Dicot यानी कि द्विबीजपत्री।
जैसे मान लीजिए मैंने लिया एक चने का बीज। चने का बीज किस तरीके का होता है? इस तरीके का कुछ निकला होता है। इसे अगर मैं यहाँ से बीज से तोड़ती हूँ तो दो हिस्से इसके बराबर होते हैं। चने का बीज, राजमा का बीज, सोयाबीन, ठीक है, ये जो भी बीज, जितनी भी बीन्स होती हैं, जितनी भी ये दालें होती हैं, इनके सभी के बीज द्विबीजपत्री होते हैं, ठीक है। लेकिन जैसे हमारे तरबूज के बीज वो एक द्विपत्री, एक बीजपत्री होते हैं। खरबूज के बीज वो भी एक बीजपत्री होती है, क्योंकि उनके दो टुकड़े आसानी से नहीं किए जा सकते हैं, ठीक है। तो यही फर्क होता है एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री में। एक बीजपत्री के दो बराबर टुकड़े नहीं किए जा सकते और द्विबीजपत्री के दो बराबर टुकड़े किए जा सकते हैं, जिसमें दोनों में आधे आधे जो उसके अंग होते हैं वो चले जाते हैं, ठीक है। जैसे ह्यूमन बॉडी को अगर हम डाइसेक्ट करते हैं, यानी बीच में से आधा करते हैं, तो उसमें दिल को छोड़कर बाकी सारी चीज़ों के टुकड़े आधे आधे किए जा सकते हैं। दिल का भी आधा टुकड़ा होगा, पर मतलब टुकड़ा दूसरे हिस्से में जाएगा, लेकिन वो आधा नहीं होगा, क्योंकि हमारा हार्ट जो होता है वो लेफ्ट और राइट जो लंग्स होते हैं उसके बीच में होता है लगभग, ठीक है। तो अब आगे देखते हैं इसमें क्या करना है हमें। अब प्रश्न नंबर दो देख, एक देखते हैं। बच्चों, नीचे आपको बीजों के प्रकार से संबंधित चित्र दिए गए हैं। अपनी कॉपी में इन चित्र, इनका चित्र बनाइए और संकेत बॉक्स की सहायता से इनके भागों को पहचान कर इनके नाम लिखिए। देखिए, दोनों बीज हैं, दोनों के भाग जो हैं वो एक बराबर होते हैं। क्यों? क्योंकि एक कोई भी बीज है जिससे नया पौधा बनेगा उसमें सारी वो चीज़ें होंगी जो दूसरे में होती हैं, ठीक है। बस क्योंकि ये एक बीजपत्री और द्विबीजपत्री के अलग अलग उदाहरण दिए गए हैं, तो एक बीजपत्री में जो भाग हैं वो दोनों टुकड़ों में बराबर होंगे और एक और एक बीज द्विबीजपत्री में जो भाग है वो दोनों टुकड़ों में बराबर होंगे और एक बीजपत्री में नहीं होंगे। तो सबसे पहले देख लेते हैं, ये हमारा द्विबीजपत्री और ये एक बीजपत्री है। तो यहाँ पर जो हमारा नंबर वन पर जो दिया गया है, ठीक है, नंबर वन पर जो दिया गया वो भ्रूण है। ये हमारा भ्रूण होता है जिसमें से नया पौधा निकलता है उसे हम भ्रूण कहते हैं। तो यहाँ पर ये भ्रूण होता है और यहाँ पर क्या भ्रूण होता है, यहाँ पर ये हिस्सा भ्रूण कहलाता है, ठीक है। अगला है हमारा नंबर टू पर है, ये जो नंबर टू पर है ये हमारा मूलांकुर होता है, यानी कि ये जो पौधा बनने के बाद का हिस्सा होता है, ठीक है, रेडिकल, जस्ट वेट, मूलांकुर। और यहाँ पर फिर फोर्थ नंबर पर मूलांकुर होता है, ठीक है, ये ये वाला होता है, समझ गए। अब है हमारा बीज आवरण यानी कि सीड कोट, ये बाहर का एरिया होता है, यहाँ पर ये होता है जो नंबर सिक्स पर, यहाँ पर ये होता है, ठीक है, नंबर थ्री वाला।
बीजावरण, और यहाँ पर भी बीजावरण। ठीक है, समझ आया? नंबर एक होता है हमारा भ्रूण और नंबर फाइव यहाँ पर होता है भ्रूण। नंबर टू होता है हमारा मूलांकुर और यहाँ पर नंबर फोर होता है मूलांकुर और नंबर थ्री होता है हमारा बीजा सॉरी, यहाँ पर नंबर फोर नहीं होता है, नंबर हाँ नंबर फोर ही होता है और यहाँ पर नंबर थ्री होता है और नंबर सिक्स होता है। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमारे नाम आ गए हैं। अब आगे देखते हैं क्या दिया गया है। बीज से पौधा बनने की विकास क्रिया को दर्शाने के लिए अनुच्छेद में दिए गए रिक्त स्थानों को भरिए। चलिए, एक डैश में मैंने एक डैश डाला, एक गमले में, एक गमले में मैंने कुछ बीज डाले। बीजों को अंकुरित होने के लिए पानी और हवा चाहिए। बीज डैश हो गए और डैश मिट्टी से बाहर आ गया। बीज अंकुरित हो गए और पौधा मिट्टी से बाहर आ गया। कुछ ही दिनों में यह सुंदर पौधे सुंदर पौधे ने जन्म लिया। ठीक है, या हम ये कह सकते हैं और भ्रूण बाहर आ गया। हम्म आगे देख, इसको अब हम पढ़ लेते हैं पूरे को। एक गमले में मैंने कुछ बीज डाले। बीजों को अंकुरित होने के लिए पानी और हवा की हवा चाहिए। बीज अंकुरित हो गए और पौधा या भ्रूण मिट्टी से बाहर आ गया। कुछ ही दिनों में एक सुंदर पौधे ने जन्म लिया। ठीक है, अब प्रश्न नंबर तीन देखते हैं। प्यारे बच्चों, नीचे कुछ बीजों के चित्र दिए गए हैं, इनकी पहचान कर इनके नाम लिखिए। इनकी पहचान करने की कोशिश कर लेते हैं। ठीक है, अब यहाँ पर ये देखिए, ये जो बीज है ना, ये हमारा तरबूज का बीज है, तरबूज। और ये हमारा क्या होता है, ये हमारा Monocot बीज होता है। ये हमारा नींबू नींबू और संतरा दोनों का बीज हो सकता है ये, क्योंकि नींबू के बीज साइज में छोटे होते हैं, संतरे के थोड़े से बड़े होते हैं, तो इनका शेप बिल्कुल एक जैसा होता है। ये हमारे भिंडी के बीज है, ठीक है, भिंडी यानी लेडी फिंगर का बीज है ये, और ये चीकू का बीज है। ठीक है, इसमें मुझे जो लग रहा है, क्योंकि ये जो ये वाइट वाइट निशान है, अगर आपने भिंडी कभी देखी हो तो उसमें पहले ये बीज सफ़ेद होते हैं और बाद में ये बीज पक जाएंगे तो ये काले रंग के हो जाएंगे और वो जो वाइट वाइट निशान है वो बना रहेगा। तो पहला तरबूज है, दूसरा नींबू या संतरा, दोनों में से कोई भी आप लिख सकते हैं, दोनों ही करेक्ट होंगे। तीसरा भिंडी का बीज है और चौथा हमारा चीकू का बीज है। ठीक है, अब आपको एक्टिविटी क्या करनी है? अपने घर के आसपास या गमले में बीज की सहायता से पौधा लगाइए। आपको एक बीज का पौधा लगाना है, इसके लिए आप एक बहुत अच्छा काम कर सकते हैं। अगर आप पौधा नहीं भी लगा सकते हैं तो आप सजी मूंग के दाने लीजिए, उन्हें पानी में अंकुरित कीजिए। जब उन्हें कुछ एक दिन तक पानी में भिंगा कर रखिए, उसके बाद एक छोटी सी कटोरी या कुछ भी लीजिए, उसमें रुई रखकर उसको गीला कर दीजिए रुई को, और उसमें वो जो दाने हैं वो रख दीजिए, ठीक है। और उसे डेली हल्का हल्का पानी देते रहिए। थ्री फोर डेज़ में उसमें अंकुरित होकर वो पौधे का रूप ले लेंगे। और ये बनाकर आप अपने टीचर को भी दिखा सकते हैं। तो अभिभावकों के लिए क्या सुझाव है? बच्चों को कई प्रकार के बीज दिखाएं और उनके बारे में चर्चा करें। आपके घर में बहुत सारे बीज हो सकते हैं, गेहूं का बीज, चने का बीज, जो भी आप घर में दालें या अनाज हैं वो सभी बीज के ही रूप हैं। और जो सब्जियां और फल आते हैं उनमें भी बहुत सारे बीज निकलते हैं, जैसे करेले में बीज निकलता है, लौकी में बीज निकलता है, आपके अमरूद में बीज निकलते हैं, सेब में बीज निकलता है। इस तरीके के फलों को और सब्जियों को आप दिखाकर भी बीजों के बारे में बच्चों को बता सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये भी वर्कशीट समझ आई होगी। अगर आपको अच्छी लगी है और समझ आई है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारे चैनल से जुड़ने के लिए इसे सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।